हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एनुवल इग्जाम 2020-2023 के क्लास 11 इंगलीज के पेपर के बारे में जादोस्तों एनुवल इग्जाम का पेपर है और इंपोर्डेंट पेपर है जिन लोगों का भी exam नहीं हुआ है उनकर लिए important है अगर आप सरसुधी बिद्या मंदिर में पढ़ते हैं तो यही paper आपका same to same यही paper आने वाला है तो वीडियो काफी अधा important होने वाला है तो वीडियो को full watch करना बिल्कुल भी इसकी मत करना साधी full solution भी आज की वीडियो में मिलने वाला है चले शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते है questions को सबसे पहले हमें दिया हुआ reading देखे reading में हमें यहाँ पे एक पैसेज दिया हुआ है पैसेज आप देख सकते हैं आप देखे इस पैसेज को कह रहा है केरफुली पढ़ना और इसके नीचे जो questions दियों का में answer देना है सकते हैं रिसी मतलब प्राप्त करना होता है फिर उसको अद यहाँ पर writing section में आ जाएंगे तो यहाँ पर हमें पूछा है कह रहा है independence day was celebration with your pomp and so in your college campus Mr. R.B. दिक्षित इस्पेक्टर आप his school was the chief guest write a report on function to deserving all the achieved activities that took place मतलब कह रहा है कि आपको independence day के celebration पर एक आपको article लिखना है जिसमें आपके मतलब मुख खेती थी जो chief होंगे वो Mr. R.B. दिक्षित होंगे जो chief guest होंगे ठीक है इसी पर आपको इस function पर एक article लिखना है अब ये 5 number आपको देखे जाएगा important है अरसाल 11 के exam में आता ही आता है फिर उसको आद यहाँ पर question 3 में पूछा है हमें एक essay लिखना है 10 number के लिए question है importance of traffic rules मतलब traffic rules के importance क्या है health is wealth क्या है मतलब health is wealth पर आपको लिखना है need of discipline in life ठीक है फिर write a letter to the chairman to district देखे municipality को आपको एक letter लिखना complain करने के लिए break down up water supply or locally मतलब आपके जहाँ आप रहते हैं आपके society आपके मोहले में जो है पानी की कटोती हो गई है इसके लिए आपको मुंसी पार्टी को एक letter लिखना है पांच number के लिए question है आथवा में दिया हुआ है यह वाला भी आप कर सकते है sympathy of your friend मतलब सहानुभूत जताने के लिए उसका final exam में fail हो गया है उसको मतलब सहानुभूत जताने के लिए आपको एक पत्र लिखना है ठीक है यहाँ पर लिख सकते है फिर उसको आद यहाँ पर section c grammar part यही important होता है बीस number का आया हुआ है यह बीस number अगर आप क्लियर कर लेते तो आपका अच्छा number आ सकता है तो question इस प्रकार है कि good morning my friend I am happy to see you said rather indirect speech में बतलना है तो देखे राधा विष्ट राधा विष्ट टू my friend that यहाँ पर that हो जाएगा good morning I am happy देखे I change हो जाएगा किसे change होगा यहाँ पर my friend से तो यहाँ पर he भी हो सकता see भी हो सकता he I am कवाज हो जाएगा happy to see you क्या हो जाएगा यहाँ पर से change हो जाएगा मतलब जो कीजेगा एक ही कीजेगा फिर इसको आद है do not work carefully go away from here देखे इसका चेंज होगा आइधर आर से तो आइधर do the work carefully or go away from here एकदम सिंपल सा था compound में आसानी से चेंज हो जाएगा फिर इसको everybody likes to earn a name and fame तो इसको आपको transform करना था interrogative sentence में तो इसका आपको एक बार answer देख लेना confirm मुझे नहीं पता इसलिए मैं आपको गलत नहीं बताऊंगा ठीक है फिर उसको आद यहाँ पर correct the sentence किसे करना the cow are sitting besides the shade of a tree देखे besides यहाँ पर दिक्कत होगी बिसाइट नहीं लगेगा यहाँ पर बिसाइट मिसिंग है यही वाला आपका होगा फिर उसको आद यहाँ पर सब्सक्राइटSरी करना फाल पान को एक बार आपको देख लेना लेंड मतलब क्या होता है यहाँ पर sy मतलब भी दिखना कह सकते हैं पर तो आपको क्या करना है कह रहा है find out the one word one word subscription में कहरा है दा लाइफ हिस्ट्री आफे मैं रेटेन बाई समवन इलसे इस पर आपको करना प्रे माने होता है प्रातना करना एक प्रेक आपको अर्थ ढोल लेना है फिर इसको आपको पैसे श्रांफ लेफन को दिया है इसको आपको पैसे श्रांफ लेफन अच्छे से कर लेने जैसे नहीं भी आ रहा है तो कर दीजे क्योंकि अगर 8 नमबर का है तो आपको 4 तो मिली जाएगा अगर पूरा गलत कियेंगे थोड़ा भी बहुत सही करेंगे तो 5-6-7 मिल सकते हैं नमबर आपको ठीक है फिर यहाँ पे लिट्रेचर पार्ट से पूछा गया है कुछ क्वेस्टन ह नमबर फूरा गया है कोई बीड्र से 1,5 पेज लिखें तभी पूरा नमबर साथ मिलेगा आपको फिर यहाँ पर प्रतेक पे दिये जाएंगे फिर उसको आद यहाँ पे सेंट्रल आइडिया लिखने को आया बहुत इंपोर्टेंट है इसका वीडियो भी मैंने बनाया था दवाइज आप दा रेन और फोटोग्राफ दोनों का वीडियो बनाया था इंपोर्टेंट भी बताया था कि यही त तो चार नंबर का यह आया हुआ है यहाँ देख लीजे फिर उसको आद यहाँ पे एंसर दवन आप दा फालोइंग कोश्चन इन 60 वर्ड आप देखे सप्लीमेंटरी रीडर से पूछा गया है सप्लीमेंटरी रीडर में आपको दो कोश्चन है यहाँ पर देखे रतना वा दीजेगा आपका अच्छे से हो जाए फिर उसको आद यहाँ पे वही पूछा गया है सेम तीन कोश्चन दियें कोई सदो करना है जो भी आपको आ रहा हो चार नंबर प्रतेक पर दिया जाएगा तो आब यहाँ पेपर खतम होता है बस दोस्तों आज के पेपर में इतना ही था आज के यह पेपर कैसा लगा कमेंड वोग से बताना पसंद आए तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं इसकी नेक्श वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइ